चलिए हेलो स्टूडेंट, आज हम बात क्या कर रहे हैं कि हमारा अभी SEMESTER का एग्जाम फॉर्म आ गया है। मैं bcom प्रोग्राम जो बच्चे ना SEMESTER 4 के अंदर पास आउट हो चुके हैं, SEMESTER 4 में जो पास आउट हो चुके हैं उनका रिजल्ट तो आ ही गया था और रिजल्ट आप सबने देख लिया, क्या रहा रिजल्ट नहीं रहा। कुछ बच्चे क्लियर पास हैं, कुछ बच्चों की ईआर है, कुछ बच्चे एब्सेंट भी हैं। और <clears throat> तो एब्सेंट वाले बच्चे एप्लीकेशन दें, जो करना है du के ऊपर टोटली डिपेंड करता है कि du वाले किस तरीके से टेक केयर करेंगे, लेकिन आपको जाना पड़ेगा, घर बैठे सोचने से कुछ नहीं होगा। अब बात करते हैं कि आपका जैसे होता है ना, जैसे कि आप SEMESTER 1 और SEMESTER 2, ये आपका फर्स्ट ईयर माना जाता है और इसके अंदर आपके दो चीजें होते हैं, एडमिशन यहाँ पे होता है आपका, ठीक है। ऐसे ही जब आप आए थे SEMESTER 3 में तो फिर दोबारा एडमिशन होता है आपका, और वहाँ एडमिशन कहाँ पे होता है आपका, वहाँ होता है आपका सेकेंड ईयर में। अब जब आप SEMESTER 5 में आ चुके हो तो फिर एडमिशन होगा और अब होगा आपका final year, that is third year, जिसके बाद आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होगा। तो आपका होता क्या है, जब आप SEMESTER 5 में आते हो ना, तो इसी टाइम पे आपको subject selection करना है SEMESTER 5 का भी और SEMESTER 6 का भी। एक बार और क्लियर कर दूँ, जो बच्चा जो subject choose कर लेगा उसे बाद में वो अगर पढ़ के देख ले, अच्छा लगे तो ठीक, नहीं तो उसे चेंज भी करवा सकता है, ये प्रोविजन है, ठीक है ना। तो हम सिंपली बात करते हैं कि SEMESTER 5 में और 6 में क्या सब्जेक्ट, मैं अकॉर्डिंगली बता दूँगा कि भैया तुम्हारे लिए कौन से टॉपिक फील्ड में जाओगे और किसमें इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए हम स्क्रीन पे चलते हैं। ये हमारा किसी बच्चे का हमने देखा हुआ रखा हुआ है और ये जो आपके पास ऑप्शन आ रहा है पोर्टल पे प्रोग्राम है, ध्यान रखिएगा SEMESTER 4 पास आउट प्रोग्राम बच्चे जिनका रिजल्ट आया था, ऑनर्स वालों का मैं सेपरेट वीडियो बनाऊँगा अलग से। तो सबसे पहले SEMESTER 5 में आप देखिए आपके यहाँ पे क्या-क्या शो होगा। एक तो ये आपका SEMESTER 5 शो हो गया, इसके अंदर आपके पेपर 1 2 3 4 4 सब्जेक्ट हो गए। ऐसा ही आपका SEMESTER देखिए यहाँ पे 6 भी है और यहाँ पे भी आपके 4 सब्जेक्ट हैं जो चूज करना है। तो क्या-क्या ऑप्शन आ रहा है आप सबने देख लिया होगा, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ अकॉर्डिंगली। पहला है हमारा यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग और दूसरा है human resource management. Sir principle of marketing और ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, चलिए दोनों में क्या फर्क है और क्यों करना चाहिए, कब करना चाहिए। मेजरली हमारा एक कोर्स होता है जिससे हर कॉमर्स का बच्चा जानता है, दैट इज एमबीए।
Management and business administrative. MBA के अंदर आपको ना एमबीए डिफरेंट डिफरेंट फ़ील्ड में करने का मौका मिलता है। एमबीए आपका एचआर में हो सकता है, एमबीए आपका मार्केटिंग में हो सकता है, एमबीए आपका फाइनेंस में हो सकता है। हर किसी का अपना एक्सपेक्टेशन है। एमबीए आपका और किसी अदर फ़ील्ड में भी हो सकता है, यानी मास्टर्स बनना है आपको उस चीज़ में। नॉर्मली जो मार्केटिंग वाला एमबीए होता है, इसमें सेल्स मैनेजर का एग्जीक्यूटिव का रहता है। एचआर वाला जो जॉब होता है एमबीए, इसके अंदर जब हम किसी एम्प्लॉय को रिक्रूट करते हैं, जब किसी एम्प्लॉय को अपने पास जॉब देते हैं, तो उस एम्प्लॉय को किस तरीके से सैलरी, वेजेस, कैसे वैकेंसी फिल करना है, एचआर होता है। फाइनेंस में मतलब आपको फाइनेंस मैनेजर के पोस्ट पे जॉब मिलती है, जहाँ पे आपको डिसीजन लेना होता है, जैसे कि कैपिटल बजटिंग, आप, आप पाँचवें SEMESTER में फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ रहे हो, तो यहाँ पे काम आता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। अब मुद्दे की बात है सर, हमें क्या करना चाहिए वो आपका डिसीजन रहेगा। मार्केट के अंदर अगर मैं डिमांडिंग में बात करूँ, क्या है, तीनों डिमांडिंग में है। जनरली डिमांड में उसको मानूँगा जो हर जगह फिट हो जाता है। एचआर हर जगह फिट नहीं होता, आपका ये दोनों फील्ड हर जगह फिट हो जाता है। इसके नंबर ऑफ प्लेसमेंट ज्यादा है, क्योंकि देखो मार्केटिंग तो हर जगह ही चाहिए। आप छोटी सी दुकान में ले लो, वहाँ भी सेल्समैन या marketing, marketing manager, marketing analysis चाहिए। फाइनेंस अकाउंटेंट भी हर जगह चाहिए होता है। और एचआर सिर्फ बड़े-बड़े डिपार्टमेंट रखते हैं जहाँ पे एचआर, जैसे कि मैं अपना एक बिजनेस छोटा सा रन कर रहा हूँ, यहाँ पे एचआर की जरूरत ही नहीं है, मैं ही खुद टेक केयर कर लेता हूँ। लेकिन मेरे को मार्केटिंग की जरूरत है। क्यों मार्केटिंग की जरूरत है? क्योंकि मैं चाहता हूँ कोई सेल्स में आए, सेल्स स्पोकन करे, और फाइनेंस में भी जरूरत पड़ेगी कि अकाउंटिंग करे, डिसीजन लेके भैया यहाँ ऐड करे या ना करे, तो ऐसे जरूरत पड़ता है। ठीक है, तो ये आपके दो कोर्सेज थे। तो अब आपने फैसला लेना है किसमें करना है। तो आप एच या तो ह्यूमन रिसोर्स लेंगे अगर आप चाहते हो कि एचआर, एचआर का काम आराम का होता है लेकिन कम जॉब होती है इसमें फील्ड में, ये पहले बता दूँ। और प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग वो चूज करेगा जो कि फ्यूचर में गोइंग टू प्लान कर रहा है कि हम प्रिंसिपल मतलब कि मार्केटिंग फील्ड में जाएँगे। दूसरा, जो बच्चा सीए में जाता है, जो बच्चा अगर किसी और सीएस में जा रहा है या किसी भी फील्ड में आदर, अ, फर्दर जाता है, देखो दोनों ही सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है, मार्केटिंग भी इंपॉर्टेंट है और एचआर। इसलिए नए वाले कोर्स में प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग भी कंपलसरी है और एचआर भी कंपलसरी है। अब आसान और मुश्किल की परिभाषा सबसे पहले du के वेबसाइट पे जाइए, sol पे, वहाँ स्टडी मटेरियल है, पढ़ लीजिए जाके, जिस जो समझ में आता है वो समझ में आ गया। प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग के अंदर आपका बिजनेस स्टडी से रिलेटेड होगा ज्यादा बातें कि कोई प्रोडक्ट कैसे लॉन्च करें, मार्केटिंग क्या होता है, स्ट्रेटेजी क्या होना चाहिए। इसके अंदर आपको अगर कोई चाहता नहीं कि हम अपना बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो ये सब्जेक्ट लें, इसमें बहुत चीजें सीखने को मिलेगा।
एचआर के अंदर आपका होता है कि जो आपने पढ़ा था प्लानिंग क्या होता है, रिक्रूटमेंट क्या होता है, स्टाफिंग क्या होता है, कुछ कुछ ऐसा होगा, तो दोनों है। मैं रिकमेंडेशन दूँगा आज के टाइम को देखते हुए बैंकिंग में भी हर जगह इसका रोल ज्यादा है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग का, तो इसमें प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग चूज करिए, कहीं भी जॉब में जाएँगे इजीली फिट हो सकते हैं। अब आ जाते हैं सर यहाँ पे, सर इंडस्ट्रियल लॉ या फंडामेंटल। अब जो बच्चा इंडस्ट्रियल लॉ में क्या है, फिर से इंडस्ट्रियल लॉ का मतलब है बोनस कैसे दिया जाए, वेजेस कैसे दिया जाए या पीएफ कैसे काटा जाए, इससे रिलेटेड कानून है। से आ, आपका 1965 बोनस एक्ट, उन अठारह उन्नीस सौ बहत्तर आपका ग्रेजुएटी एक्ट, तो ये कैसे ग्रेजुएटी देना चाहिए, किसके ऊपर बोनस एप्लीकेबल होगा, कौन ग्रेजुएटी देगा, किसके ऊपर ईएसआई एप्लीकेबल होगा, वो पढ़ाया जाएगा इसके अंदर। लॉ है, प्योरली लॉ है ये। इसके बाद है फंडामेंटल ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट। जो बच्चे पढ़ रहे होंगे, यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, एफएम जिसे हम बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में आप फाइनेंस सीखते हो कि डिविडेंड देना है नहीं देना है, किस तरीके से फंड को मैनेज किया जाए। तो अब जो बच्चा आगे एमबीए, एमकॉम या सीए कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ ये ऑप्शन चूज करे, दूसरा ऑप्शन ना ले। फाइनेंशियल मैनेजमेंट, इसके पीछे रीजन है, सीए करोगे वहाँ भी आएगा, एमबीए करोगे वहाँ भी आएगा, एमकॉम करोगे वहाँ भी आएगा, तो वहाँ पे एमकॉम वगैरह में आपको कोचिंग नहीं मिलेगा। हाँ, कुछ बच्चे कहते हैं सर हमने इसमें से कुछ नहीं करना, सरकारी नौकरी की तैयारी करना है, तो वो ये ले सकते हैं इंडस्ट्रियल लॉ, ठीक है ना। लेकिन जो बच्चा आगे प्रोफेसर की जॉब की तैयारी करना चाहता है तो वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट ले नहीं तो आगे दिक्कत आएगा, ठीक है। दो सब्जेक्ट आगे आपके, कौन कौन से किस हिसाब से, मैं बोलूँगा प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग फंडामेंटल, इसके अंदर स्कोरिंग है, ये दूसरी बात स्कोरिंग है, क्योंकि इसके अंदर ज्यादा लेंदी चैप्टर नहीं है, स्कोरिंग है। अब आ जाते हैं ईडी और पर्सनल फाइनेंस। पर्सनल फाइनेंस थोड़ा सा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, बहुत अच्छा। पर्सनल फाइनेंस का मतलब है कि हम अपने जीवन में पैसे का कहां कहां इस्तेमाल करते हैं, पोस्ट ऑफिस में इस्तेमाल करते हैं तो कैसे किया जाए, अपने पैसे को हम इंश्योरेंस में लगाते हैं तो उसमें क्या स्ट्रेटेजी लिया जाए, अपने पैसे को बैंक में लगाते हैं तो क्या स्ट्रेटेजी लिया जाए। तो ये सारी चीजों को मिला के हमारा एक सब्जेक्ट बना दिया गया, दैट इज पर्सनल फाइनेंस। इसका ना तो आपको बुक मिलेगा इजीली मार्केट में, स्टडी मटेरियल हाँ sol की वेबसाइट पे अवेलेबल है, उससे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। बाकी जो बच्चे लेना चाहते हैं एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, वो ईडी ले सकते हैं। आप इसके ऊपर, आपके ऊपर डिपेंड करता है टोटली, ये करियर से रिलेटेड इतना नहीं है। एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट कहीं ना कहीं प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग लोगे, एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब क्या होता है, मालिक, तो मालिक को किस तरीके से अपने आप को डेवलप करना चाहिए वो सारी बातें यहाँ सिखाई जाती है। तो ईडी ले लो, ज्यादा बेटर होगे। इसमें तो मैं कुछ बोल ही नहीं सकता कि क्या लेना है, इसमें एक ही ऑप्शन है प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, तो लेना पड़ेगा। तो ये आपके चार सब्जेक्ट हो जाते हैं SEMESTER 5 के। अब SEMESTER 6 के भी आपको साथ के साथ ही चूज करना है, अभी ऐसा नहीं है कि नहीं चूज करोगे, साथ के साथ ही चूज करना होगा। SEMESTER 6 के अंदर आपका जो सब्जेक्ट आया है दैट इज क्या क्या सब्जेक्ट है ये देख लेते हैं। आपका सब्जेक्ट बात करें SEMESTER 6 के अंदर, पहला सब्जेक्ट में आपको तीन ऑप्शन दिया जाता है, that is banking and insurance, computerise accounting and management accounting.
जिस बच्चे का प्रैक्टिकल स्ट्रांग है वो मैनेजमेंट अकाउंट ले ले, जिस बच्चे का थ्योरेटिकल स्ट्रांग है बैंकिंग वगैरह के अंदर जाना चाहते हैं बैंक के अंदर, तो वो ये ले। अगेन जो बच्चा आगे एमबीए करना चाहता है तो मैनेजमेंट अकाउंट ले, आगे बच्चा सीए करना चाहता है मैनेजमेंट अकाउंट ले, आगे बच्चा कोई फर्दर अकाउंट से रिलेटेड कोर्स करना चाहता है या नेट एग्जाम की तैयारी करना चाहता है प्रोफेसर के, लेक्चरर के लिए, या आगे आप कैग वगैरह या यूपीएससी की भी इवन तो तैयारी करना चाहते हो तो मैं कहूँगा मैनेजमेंट अकाउंट, वहाँ पे भी मैनेजमेंट अकाउंट आता है आपका, ठीक है। कंप्यूटराइज अकाउंटिंग जर्नल है, किसी बच्चे का ठीक रहता है हाथ कंप्यूटर में। आप कंप्यूटर में ये मत समझना कि आपको ऑन ऑफ करना आता है और थोड़ा बहुत एक्सेल आता है तो कंप्यूटर सिस्टम ले लेते हैं सीख जाएँगे, नहीं ऐसा नहीं है, इसके अंदर और भी बहुत सारी चीजें पूछी जाएँगी। तो मैं इसमें से आपको दो ऑप्शन देता हूँ कंप्यूटराइज अकाउंटिंग सिस्टम छोड़ के, बैंकिंग और मैनेजमेंट। बाकी किताब अवेलेबल है, आप दोनों देख के जो हर बच्चे का बिहेवियर अलग है, जिसको जो सूट करता है वो ले। तो बैंकिंग एंड इंश्योरेंस मैं प्रेफर करूँगा मैनेजमेंट ले लो, क्योंकि इन फ्यूचर में अगर आपका मन बदला दस साल बाद भी कि एमबीए कर लेते हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगी, थोड़ी बहुत याद रहेगी और उसको मेमोराइज करना पड़ेगा। आगे आ जाते हैं international business, fundamental of investment और ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर। सर इसके अंदर अगर देखा जाए ना तो फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट अच्छा सब्जेक्ट है, तीनों में से बेस्ट। बेस्ट की कोई डेफिनेशन नहीं है, मुझे तो बेस्ट ये लगता है, लेकिन इसका मार्केट के अंदर बुक तो अवेलेबल है, बाकी ट्यूशन वगैरह अवेलेबल नहीं मिलेगा आपको। तो आप सोच समझ के अगर आप पढ़ लें, अगर अच्छा लगता है तो लें, बाकी कोचिंग इसके अवेलेबल नहीं होता। उसके पीछे रीजन है, ऑप्शनल वाले सब्जेक्ट है, हर बच्चा लेगा नहीं, दस में से दो लेगा तो दो बच्चे के लिए स्पेशली कोई ट्यूटर आएगा नहीं। और बाकी ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एडवांस वर्जन आ जाता है इसके अंदर, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। तो ये आप उसके हिसाब से लेंगे फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट तीनों में से। दूसरे नंबर पे आप ले ले ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर, ये बड़ा काम आने वाला सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट का नाम बिल्कुल नया है। एमकॉम में, एमकॉम में भाई साहब मैंने हर जगह देखा है ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर होता ही होता है कि ऑर्गेनाइज में क्या बिहेवियर हो। तो इन दोनों में ऑप्शन, इंटरनेशनल बिजनेस छोड़िए, इंटरनेशनल तो वैसे भी आपको ज्यादा उसमें नॉलेज नहीं मिलेगी और ज्यादा कुछ आप अपने हिसाब से देखिएगा। मैं इन दोनों में ऑप्शन चूज दूँगा, तो मैं अगर ज्यादा प्रैक्टिकल बुक को देख के नहीं फंसना चाहता तो मैं ये ले लूँगा ऑर्गेनाइजेशन एंड बिहेवियर और कंटिन्यू करूँगा। अब सर यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है, एडवर्टीजमेंट, पर्सनल सेलिंग, ये अब देखिए यहाँ पे अगर प्रिंसिपल मार्केटिंग लेते हैं तो यहाँ भी फायदा मिलेगा आपको, समझ में रखिए, क्योंकि आपका पर्सनल सेलिंग, सेल्समैन जो भी है शिप, यानी कहीं ना कहीं मार्केटिंग से ही रिलेटेड ये पॉइंट आता है, तो उसका एडवांटेज यहाँ मिल जाएगा। दूसरे में आपका इकोनॉमिक्स है, मैक्रो इकोनॉमिक्स है, ये मैक्रो और माइक्रो, उसमें कुछ चॉइस नहीं है तो कुछ नहीं कर सकते। तो ओवरऑल आपके ये सब्जेक्ट सिलेक्शन थे। अब मैं दोबारा एक बार बता देता हूं सर, पहला लीजिए आप principle of marketing, fundamental of investment और सॉरी फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ईडी ले लीजिए, इकोनॉमिक्स कंपलसरी है, मैनेजमेंट अकाउंट लीजिए, ये और ये, ये लेंगे तो आपके सामने फ्यूचर में एक बेस्ट ऑप्शन बना हुआ मिलेगा।
अब जो बच्चे अभी तक पढ़ना भी स्टार्ट नहीं करा है जिन बच्चों ने, तो वो अभी से भी पढ़ेंगे ना, और इनमें से कोई भी सब्जेक्ट कोई भी चूज करते हो जैसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट, तो आप आराम से पढ़ सकते हो। अभी से भी तैयारी करोगे तो इजीली आप कर पाओगे, ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते, बस आपको फोकस करना पड़ेगा। आप इतने लकी हो ना, मैं बता नहीं सकता, आपके पास सिर्फ चार सब्जेक्ट है, नए वाले में देखो सात सब्जेक्ट हैं, और साथ में वो बस सब्जेक्ट में उलझे रहते हैं कि भाई क्या पढ़ना है, ये पढ़ना है कि वो पढ़ना है, ऐसे करना है, और उसमें तीन तो कंपलसरी है, बाकी चार में ऑप्शन दे रखे हैं, ऐसा है। तो वो तो मान के चलो आप, अगर आपने अगर सही सिलेक्शन नहीं करा और लास्ट है पांचवें SEMESTER में अगर आप एक सब्जेक्ट में भी फेल हो गए तो पूरा फेल हो, पूरा फेल, क्योंकि पांचवें के बाद अब आप पेपर कब दोगे, छठे में नहीं दे सकते, अगले साल दोगे, एक साल गया और फिर रिजल्ट आएगा तब तक कुछ नहीं होगा। छठे में एक में भी फेल हो गए तो कंप्लीट फेल हो। अब जैसे एक में फेल हुए चल भाई दो तीन में ईआर दे देंगे, तीन में फेल हुए चल भाई पांच में ईआर दे देंगे, दो में फेल हुए चल भाई चार में ईआर दे देंगे। अब चार में जिन बच्चों का ईआर आएगा एक ऑप्शन है छह में, इसके बाद कोई मौका नहीं मिलेगा, जिसके जो भी सब्जेक्ट है यहीं पे क्लियर करने पड़ेंगे। तो सोच समझ के और अभी से ही पढ़ना आपको स्टार्ट करना पड़ेगा। अगर आपने इसमें ढिलाई करी तो समझ लो आपको बहुत नुकसान हो सकता है, नौकरी में नुकसान हो जाएगा और कोई कोर्स जो सोच रहे हो उसमें भी नुकसान हो जाएगा, हो जाएगा, नहीं कर पाओगे। मैं अगर अपने पास बताऊं तो सिंपली काफी बच्चों का रहता है कि सर कैसे करेंगे, तो हमारे पास देखो फाइनेंशियल मैनेजमेंट आपको यूट्यूब पे सारी वीडियो मिलेगी, प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिलेगी ड्यू टू कॉपीराइट, और micro principle of micro economics इसकी भी वीडियो हमारे चैनल पे मिल जाएगा आपको दोनों। लेकिन हाँ, इस वीडियो को अगर मैं चैनल पे डाल रहा हूं तो डालने का थोड़ा सा स्पीड स्लो है। अगर मैं बात करूं एफएम के अंदर, अभी इसमें एक यूनिट चल रहा है और लाइव क्लास के अंदर हमने ज्यादा यूनिट कंप्लीट कर लिया है। ये धीरे-धीरे डलते हैं एडिटिंग होने के बाद, क्योंकि एक दिन में हमें काफी सारी वीडियो डालना होता है। प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग क्यों नहीं डालोगे सर यूट्यूब पे? क्योंकि इसमें थोड़ा सा मैं बुक्स के नोट्स यूज कर रहा हूं, और जैसे कि टी आर जैन बुक है, मैं बुक का नाम भी बता देता हूं, इसका बुक कौन सा लेना है अगर आप जैसे पढ़ोगे तो आरपी रस्तोगी, ठीक है, और इसका बुक कौन सा है, टी आर जैन है ना, टी आर जैन कह रहा हूं, टी एन छावड़ा है। और सर माइक्रो इकोनॉमिक्स के आप नोट्स प्रेफर कर सकते हो, du के नोट्स, और बाकी आप टेन ईयर भी, टेन ईयर तो सबके ही लेने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो जो बच्चे टेन ईयर लेना चाहते हैं, और इनफैक्ट जो मैंने एफएम का टेन ईयर बनाया है पूरा सिस्टमेटिक बनाया है, अगर बुक और टेन ईयर कर लेते हो तो आपका एग्जाम दो घंटे से ढाई घंटे में अटेम्प्ट हो जाएगा। वो दे के देख लेना आप एक बार, पता चल जाएगा आपको कि कितना, या सीनियर से पूछ लेना। ये सारे कोर्सेस होंगे। और जो बच्चा चाहता है कि सर हमारा डाउट हो जाए या फिर लाइव क्लास हो जाए, क्योंकि लाइव क्लास में हमारा लास्ट खत्म होने वाला है, हमारा टारगेट है इस महीने में सिलेबस खत्म कर देंगे लाइव में, लगभग लगभग। तो जो लाइव में जुड़ना चाहता है, पूरा सिस्टमेटिक वीडियो देखना चाहता है, क्योंकि वहां पे बहुत बच्चों के कमेंट आते हैं सर पुरानी वीडियो कहाँ है, क्योंकि यूट्यूब पे मैं जब भी पढ़ाता हूँ हर बार नई वीडियो डालता हूँ, ऐसा नहीं कि मैंने डाल के छोड़ दिया है। तो आपको एक चैप्टर में बताऊं, सपोज करो लीवरेज, आपको पुरानी भी मिलेगी और नई भी मिलेगी। बच्चा कंफ्यूज, सर देखे कौन सी, एक पार्ट पुरानी देख लेते हैं और दो पार्ट नहीं देख लेते हैं, फिर बोलते हैं सर उसमें मिसमैच हो रहा है, तो वो दिक्कत होगी आपको यूट्यूब पे। तो मैं डालूंगा सारी वीडियो धीरे, आप करंटली उसको देखते रहें, वॉच करते रहें, डेली बेसिस पे आएगा। बाकी जो बच्चा कोर्स लेना चाहता है तो कोर्स ले सकता है, डिस्क्रिप्शन में नंबर दे रखा है, एक बेस्ट प्राइस मिल जाएगा आपको। 500 में कोर्सेज प्रोवाइड कर दी जाती है, जो कि पूरे एग्जाम तक की वैलिडिटी रहती है। उस पर कुछ कभी-कभी डिस्काउंट भी आता है, वो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में पूछ सकते हो। तीनों के तीनों सब्जेक्ट हमारे पास अवेलेबल है। एक ईडी पढ़ना है, तीनों सब्जेक्ट आपके, मान लो सपोज करो आप 1500 रुपए में देते हो और डेडिकेटली एक एक घंटा हमारे अकॉर्डिंग हमें दे देते हो, आपकी छुट्टी तीनों सब्जेक्ट की। बाकी अगर बाय चांस आपका SEMESTER 3, क्योंकि इनकम टैक्स में बच्चों ने एक पता नहीं बहुत बच्चों की यार आई है इनकम टैक्स के अंदर, ऑनर्स में भी और प्रोग्राम में भी, उसकी भी वीडियो मैं लगातार डाल रहा हूं, अमेंडमेंट भी मैं डालूंगा उसकी, तो उसकी क्लास की जरूरत नहीं है, आप यूट्यूब से पढ़ सकते हैं। फिर भी जिनको लगे तो इनकम टैक्स का वही लास्ट ईयर का ही रिकॉर्डिंग मैंने करा हुआ है और कुछ अमेंडमेंट उसके अंदर मैं डाल रहा हूं। अब तीसरे SEMESTER के अंदर बस एक इनकम टैक्स में मैंने देखा है बच्चों का ईआर, और बाकी जिसका है उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करें। आपके पास ज्यादा नहीं, कितने टाइम बचे हैं अक्टूबर के अंदर मात्र 20 दिन, नवंबर के अंदर आपके पास 30 दिन और दिसंबर में आपके पास 15 दिन, तो 50 टोटल आपके पास 65 दिन बचे हुए हैं। मैं बार-बार कह रहा हूं, और ये दिन आपके ऐसे निकल जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि फेस्टिवल का सीजन है नवंबर और अक्टूबर पूरा एंड में, जिसमें आपको पता नहीं चलेगा। तो अभी से आप पढ़ने लगिए, चाहे बच्चा जहीं जहां कहीं भी पढ़ रहा हो, मैं तो यही कहूंगा आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। और ये सारे सब्जेक्ट एक बार और देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेके रख के आप एग्जाम फॉर्म का डिले मत करिए, भर के पेमेंट करके। शायद पेमेंट कितना होगा, तेईस चौबीस सौ रुपए, कितने पेमेंट जा रही है इसके? हाँ, 4000 के आसपास अराउंड इसकी भी पेमेंट जाएगी, वो पेमेंट करना है, वन टाइम पेमेंट रहता है। और जिसका ईआर है, ईआर साथ के साथ नीचे ना इंप्रूवमेंट का ऑप्शन आता है कि किसमें इंप्रूवमेंट, तो मैं हर बच्चों को कहता हूं इंप्रूवमेंट मत भरिए, आप इसमें मेहनत कर लीजिए। अगर मान लेते हैं सपोज करो इस बच्चे ने कॉस्ट अकाउंटिंग में इंप्रूवमेंट भर दिया, और कॉस्ट अकाउंटिंग में अगर इंप्रूवमेंट भर दिया और यहाँ पे इसके नंबर बन रहे थे 5 और इंप्रूवमेंट भरने के बाद उसमें बन जाते हैं 4, तो ऐसे सिचुएशन में 5 नंबर वाला काउंट नहीं होगा, 4 वाला काउंट होगा। ऐसा नहीं कि जिसमें ज्यादा है वो मार्कशीट में लगा दोगे, आप जो इंप्रूवमेंट के बाद आएंगे वो। और जनरली ये देखा जाता है कि जब हम किसी पुराने सब्जेक्ट में इंप्रूवमेंट भरते हैं तो आगे वाला पढ़ने का मन करता है, जैसे ईआर वाला पढ़ने का मन नहीं करता वैसे वो भी नहीं करेगा। तो इंप्रूवमेंट की मैं सलाह नहीं दूंगा। हाँ, जो बच्चा किसी मेजर रीजन से बहुत नंबर कम आ रहे हैं, 50% बन ही नहीं पा रहे, वो जरूर इंप्रूवमेंट भरें। तो आपको हर किसी के लिए, हर जगह के लिए जितने भी कोर्सेज है नंबर आपको चाहिए मात्र कितने सर? पचास परसेंट नंबर चाहिए, और कई जगह पे तो आपको साठ परसेंट भी नंबर रिक्वायरमेंट है। तो चलिए मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। मैंने सारी बातें आपको बता दी होपफुली BCom ऑनर्स में क्या-क्या सिलेक्शन होना चाहिए इसके लिए भी मैं वीडियो कल अपलोड करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. तो आगे देखते हैं क्या-क्या हमें करना है।